मौनिंग स्टुडेंस इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कच्छा दसवी गनित NCRT के अधाय आठ के जो आपको तिरकोनमिती का परिचे है उसमें एकसरसाइज 8.1 के पहले जो आपको उदारन के परशन है पांच उदारन के परशन है उसको इस वीडियो में लोग सलूशन देखेंगे दोस्तों क्योंकि उदारन के परशन आपको एकजाम में पूछे जाते हैं इसलिए मैं आपको साथ-साथ आपको उदारन भी प्रेक्टिस कराते चलूंगा और नेक्स वीडियो में हम लोग देखेंगे एक सर्फ साइज 8.1 उससे पहले मैं आपको साजेस्ट कर तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हमारा जो कोईस्टन वान होगा और आपके बुक के हिसाब से उदारन वान कहरा कोईस्टन में जदी टेन एकिवल टू फोर वाई थ्री है तो कौन ए के अन्न तिरिकनमीती अनुपात ग्याद कीजिए देखिए सबसे पहला कोईस्टन को इसका मतलब कोन क्या है जो भी नाम करन होगा उसके जगा अन्न तिरिकनमीती अनुपात ग्याद कीजिए तो हमारे पास तिरिकनमीती अनुपात कितने है छे है तो टेन को छोड़ कर बाकी सारे आपको निकालना होगा एक नहीं निकालीएगा यह कन्फ्यूज नहीं कभी तो जितने आपको तिरिकनमीती अनुपात है सभी आपको निकालना होगा तो चलिए आम लोग आए करते हैं कैसे सबसे पहले आम लोग क्या लिखेंगे हाल लिखेंगे क्योंकि देखो तो अच्छा लगता देखने में और एक्जामेनर चाहता है कि थोड़ा बढ़िया पहले हाल लिखेंगे और देखो तो पहले क्या करना एक हम लोग समकोन तिरभुज बनाते हैं क्योंकि ट्रिकोनमेटरी में हम लोग जो पढ़ना इसमें अनुपात में समकोन तिरभुज पर आधारी थे हैं तो हम लोग समकोन तिरभुज बना लेते हैं इसको हम लोग नाम तो सबसे पहले step one क्या करेंगे हम लोग दिया है लिखेंगे क्या करेंगे दिया है क्या दिया है कोश्चन में वह लिखते हैं एकदम सुरू से स्टाट करें बेसिक से जो नए बच्चे उनको बहुत अच्छा रहेगा है अगर या वीडियो अन तक बने रहो मैं आपसे आसा क करता हूं अगर वीडियो अन तक देखते हो तो आपको बहुत कुछ सिखने को मिलेगा साथ पे आपको कोश्चन का हल भी मिलेगा ठीक है तो दिया है क्या दिया हुआ 10a equal to 4 by 3 यानि थीटा के जगा ए है तो हमारा ए है तो हम लोग जानते हैं थीटा का सम्मुग बुजा सम समकुन तिर भुज में हमेशा और हमेशा लम होता है तो यहां पर क्या होगा बीसी हमारा लम होगा ठीक है और जो 90 डिगरी को अपोजिट साइड क्या होता कर्ण होता है और 90 डिगरी के सलगन भुजा आधार होता है और हम लोग जानते हैं दोस्तों कि 10a यानि मतलब 10 लंग यानि आधार अईसा प्ली को ठीक है और लंब जो है यहां पर क्योंकि थीटा का संब्लूओ पुजाल होगा तो लंब क्या होगा B सी होगा थाम complimentsी सी टिवाइड क्या है अधार तो अधार क्या होता है जो 90 के अधार पर क्या होता है विदियोट灯 आफ infinite को अधार आप क्या होगा क्या हई निकर्ण होगा आपका यह थी टीक है देखो यहां पर क्या हे कि भेलू दिया बी सिंक है भेलू 4 तो हम लोग अनुपाद भेलू है और अनुपाद भेलू कोई नंबर नहीं होता है एक्जेक नंबर नहीं होता है कोई ना कुछ उसके साथ गुना होता है तो हम लोग माल ले रहे हैं किये इसके साथ गुना होगा किये क्या है कोई एक धन संखा यानि कोई पोजेटिव नंबर है तो यह आपको लंग मिल गया है 4K यानि BC और आधार दिया हुआ यानि आधार ये 3K ये आप 3K माल लो ये आप फिगार में वेंसें कर दिये इतना तक जो दिया था आपने कर लिये तो हम लोगों तो पहले ये तो हम को तरक भूजा गी जोरोत पड़ेगा तो तीन निकालने के लिए मैए पिछले वीडियो मेँ और परमेई का इवुच कर काया कि आयाराब एवीच्द का पायव निकाल से आप पया है था पायथा गौरोष गोरोष परमेई से ठीक कै? — प्रमे से क्या पाइथागर ऐस प्रमे के हाता है? क्या दो भुजा दिया है, लंब रादार तो हामारा तीसरा भुजा क्या है? कर्न निकाल सकते, और कर्ण बराबर क्या होग यहाँ? कर्ण यानि यहाँ पर दिया हुआ है AC बरावर हम लोग जानते हैं formula कि lump square प्लास आधार square तो lump क्या है BC तो हम लोग डारेट लिख लेंगे BC square प्लास आधार AB square ठीके कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहां तक अब देखो BC का क्या value आपके पास 4K है ना BC का value 4K तो आप 4K put कर दो यहां पे और इसके square है तो square कर दो प्लास AB का value 3K तो आप क्या करो 3K का square कर दो यह root under में है तीके आप देखो 4K square है ना 4K square है पर बेरिकेट में रख लो इसका मतलब है कि 4K square करेंगा तो 4 का square करते हैं तो 16K square हो जाएगी प्लास 3K square करते हैं तो 9K square हो जाएगा ठीके आगे देखो अगर हम 16K square plus 9K square को एड़ गरें कियोंकि दोनों ही एकी जाती कि है के square के square है तो हम लोग इसको जोड़ सकते हैं तो 16K square plus 9K square हमार हो जाता 25K square ठीके 25K square यहां से देखो 25 का बर्ग मूल लिकाल सकता है ठीक है मैं यहां लिक रहा हूँ यह AC बराबर क्या 25 का बर्ग मूल क्या होता 5 तो root से बाहर निकल गया और K square का बर्ग मूल क्या होगा K तो आपका निकल गया K B तो AC निकल कर आया 5K यानि आपको करन भी मिला है लम भी है अधार है तो आपको तिरकन मित्यों पात आप निकल जकता हो और पहला तिरकन मित्यों पाते lord jewel पात क्या होता आपको और क्या है, यहाँ पे AC, 5K, टिक, K के cancel कर दो, आपका भेलू जो आया है, 4 बटा, 5 आपका निकल कराया, साइन A का भेलू, उसी तरह हम लोग क्या निकल हैंगे, आगला क्या होता है, कोस A, ठिटा के जगा A रखेंगे, और कोस A बराबर होता, आधार भाई कर्ण, आधार दिया हो A, B, और आपका कर्ण है AC, that means AB by AC होगा, और AB के भेलू आपके पास 3K है, और AC के भेलू आपने अभी निकला 5K, तो K के cancel कर दो, आपके बच्चा क्या, 3 by 5, तो बेलू निकल गया, और आगला क्या होता है, जो कि 10 अल्रेड़ी दिया हुआ कोईशन में, तो हम लोग 10 नहीं निकलेंगे, तो क्या निकलेंगे, हम लोग कोसेक निकलेंगे, आगला होता हमारा क्या, कोसेक A, और कोसेक A क्या होता, उल्टा होता है तो यहाँ पर साइद थीटा क्या है बिसी बाइभाइ आसी है तो उल्टा करेंगा तो क्या हो जागे ऐसी बाइड बीसी रहना और एंची अपके पास फाइब के है और बीची अपके पास क्या है अँफोर के तूँ Agency डाकतों तहरों निकिल दिए अनुपात मिंश्ती पाती तो चली है आपको नेकस्ट क्यों रक्देगए है नमब्र और आपके बुक के इसाब से उदारन 2 उदारन 2 कह रहा है यह कोन का सिंबल है देखे यह जो ऐसा सिंबल है ना कोन का सिंबल होता है आप जानते हूँ कि फिर भी मैं आपको बता आता हू Rio अगर भूल के हैं अगे तो जदी यह कोन B और कोन Q ऐसे निवन कोण हो जिससे कि sin B sin Q तो सीद किजिए कि angle B equal to angle Q है ठीक है और इस दोनों क्या है निवन कोण है ठीक है यह आपका question में कहे रहा दूस्तों और आपको दिया भी है कि sin B और sin Q है यह एकिन आपको prove करना है कि angle B equal to angle Q यह पूरूब करके दिखाना और ऐसा परशन पूछता है तो यह आपके लिए बेरे बेरे इंपोर्टेंट परशन है आप इसको आच्छा से देखिए और पेक्टिस भी करिएगा तो चलिए पहले हम लोग दो तिर्भूज बनाते हैं ठीक है दो तिर्भूज बनाते हैं और स समकुन तिर्भूज यहां पर दिया हुआ पहला है कि इसको B माल लेते हैं क्या माल लेंगा हम लोग इसको B तो इधर B लेख लेते हैं ठीक है यह तो फिर आप इधर एक लिखो B A C ऐसे भी लिख सकता है यह सथ नहीं हो सकता है तो आप एक टो रेगूलर होना चाहिए ना तो माल लो यहां A है A B इसको C माल लो और क्या एंगल Q तो आप इसको Q मानोगे ठीक है तो यह P माल लो क्योंकि P Q R यहां पर R हो जाएगा यहां पर क्या है यह जो R है 90 डिग्री है और इस तिर्भूज में एंगल C 90 डिग्री है ठीक है और एंगल B हैंगल B आप यहां तो पहले आपको क्या बता है मैंने हल लिखेगा क्या लिखेगा हल ठीक है और आगे क्या करना जो दिया है पहले लिखेगा तो क्या step on आपको क्या दिया देखो दिया है क्या दिया है आपका दिया है कि एंगल बी एंगल बी और एंगल क्यू क्या है एंगल बी और एंगल क्य न्यून होने ठीक है यह आपका न्यून होने यह दिया हुआ और साथ में दिया हुआ है कि sin b sin b equal to sin q यह आपका given है इसका मतलब दिया है हमें क्या करना आगे सीध करना है तो आप लिखोगा ऐसा कि सीध करना है तो जब भी हम लोगो सीध करना होता न तो पहले जो दिया होता है उसको लेकर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो हमारा जो दिया हुआ साइन बी एकिवल टू साइन क्यू टीक है साइन बी एकिवल टू साइन क्यू तो आप देखो बी है यह तिरभूज को डिनोट कर रहा यह जो बी है यह तिरभूज को डिनोट कर रहा तो यहां पर आप देख सकतो यह थीटा है तो थीटा का सब्मूब भूजा क्या होगा लं होगा और 90 degree opposite side कर्ण होगा और जो 90 degree के सललगन है वह यह क्या अधार होगा तो यहां C क्या होगा आपका लम और AB कर्ण और BC क्या होगा अधार तो देखो sin B और हम लोग जानते हैं sin B बराबर क्या होता sin theta बराबर होता है यहां पर लंबई कर्ण, तो इस तिर्भुज में LUM कौन सा है? AC, तो यह क्या लिखेंगे अम लोग AC लिखेंगे, यानि लंबई प्यर होगा, और कर्ण क्या हुगा? PQ, और QR होगा आपका आधार, तो SIN Q पराबर हमार हो जाता है, यानि साइन धिटा पराबर लंबाई लंबाई कर्ण तो यहां पर लंब P R है इस तिर्भूज में तो हम लोग लिखेंगे P R divided क्या है हमारा कर्ण P Q तो हम लोग लिखेंगे है P Q ठीक है चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं यहां पर अगे बढ़ते हैं इसको हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, देखो, इधर मैंने थोड़ा सा ऐसा कर दे रहा हूँ, जागा नहीं है, भूल के ठीक है, और आप पूर समझेने भी आच्छा होगा, तो हम लोग यह जो है, इसको आगे अगर हम लोग करते हैं, तो इसको हम लोग इस तरह भी ल ऐसा कर रहा हों क्यों, यह आगे आपको पता चलेगा, और ऐसा क्यों करना पढ़ रहा है, और ऐसा कब सोचेंग कैसे करना चाहिए, क्योंकि तब आपके लिए आपको प्रेक्टिस का जोरोत है, क्योंकि मैंत बिना प्रेक्टिस का बनता नहीं है, तो क्या गरों यहाँ पर करन के बेच का होता है मतलब किया है यह रूट अनडर हम आपको qr निकालना हो, क्या है qr यानि आधार निकालना चाहते हो तो फिर आप क्या करोगे, कर्ण स्क्वेर माइनास लंब स्क्वेर तो कर्ण यहाँ पर क्या है, pq तो आप क्या करो, pq लिख दो, pq स्क्वेर माइनास आपका PR square, क्या होगा, PR square यानि, LAM square यहां से आप लोग क्या लिख जकतो अता, BC बटा क्या करो आप, BC बटा QR है ना, BC बटा QR तम लोग देखो, BC के value क्या है यह है, आपका है AB square minus AC square divided, यह PQ square, divided PR square, ठीके यह बटा में, आप देखो, हम लोग क्या करेंगे AB जो है ना AB, AB के जगा क्या लिख सकते हैं AB बटा में है, मतलब बराबर होता है AB बराबर PQ है, तो AB के जगा हम लोग PQ रख सकते हैं, इसका मतलब PQ ही square हो जाएगा, यहां पर और AC, AC के बराबर PR रख सकते हैं, तो हम लोग यह PR पूट कर देंगे, है ना, PR रिख देंगे ऐसा, square divided क्या करोगे, PQ square माइनस PR square, ठीके अब देखो, उपर नीचे बराबर PQR square माइनस PR square root अंडर PQ square माइनस PR square, तो क्या करोगो, cancel out कर देंगे, cancel out, हमारे पास बचेगा क्या, BC बटा QR अगला slide में लोग जाते हैं BC बटा, BC बटा, क्या था हमारा BC बटा QR ठीके, BC बटा QR, यह BC बटा QR, निकले आपका 1, यह निकल कर आया, तो इसको equation 2 माने लो, ठीके और हम लोग slide पितले, बालाला था यहाँ पर भी तिर्भूष, ठीके, क्योंकि यहाँ समझाने के जोरूत पड़ेगा, आपको तिर्भूष के लेकर तो हम लोग इसको B माने थे, इसको A माने थे, इसको C माने थे यह 90 degree था, और एक तिर्भूष हम लोग माने थे क्या, यह Q था, ठीके यह P था, और यह आपका यह R था, यह 90 degree था यहाँ पर, ठीके, अब देखो equation 1 हमें क्या मिला है equation 1 कहता है S E बटा P R equal to AB बटा P Q तो हम लोग लिक लेते इस स्लाइड में भी, तो आपको थोड़ा अच्छा लाएगा, S E बटा P R S E बटा S E बटा equation 1 देखो, S E S E बटा P R है ठीके, S E बटा P R और निकाले हम लोग ABY P Q एक मिनेट ABY ABY P Q ठीके, यह equation 1 कहता है अब देखो समीकरन 1 और समीकरन 2 से हम लोग ऐसा कर लिख सकते हैं समीकरन 1 समीकरन 1 और 2 से और 2 से हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि S E बटा P R एकिवेल टू ABY P Q एकिवेल टू BCY Q R यह आसा लिख सकते हैं ठीक है आप देखो यह जो हमें प्राप्थ हुआ S E बटा P R ABY P Q BCY Q R इसका मतलब यह हुआ कि S E equal to PR है S E equal to PR है और AB equal to P Q है BC equal to QR है तो इस तिर्भूज में आप देखो कि S E किसके बराबर PR के बराबर S E जो है इस तिर्भूज के S E इस तिर्भूज के PR के बराबर है ठीक है इस तिर्भूज में AB इस तिर्भूज में AB इस तिर्भूज में P Q के बराबर है और इस तिर्भूज में BC इस तिर्भूज में BC इस तिर्भूज में QR के बराबर है यहाँ पर देखो इस तिर्भूज का जो भूजा है जो A C भूजा है वो आपका इस तिर्भूज का पी आर भुजा के बराबर है तो इस तिर्भूज में भी लम है और इस तिर्भूज में भी लम है यानि जो इसको कहते हैं हम लोग संगत भुजा क्या कहते हैं हम लोग संगत भुजा ठीक है क्या हो जाता है कि सम्रूफ हो जाता है जब दो तिर्भूज के संगत भुजाएं बराबर हो जाती आपस में और संगत कौन बराबर हो जाती है तो ऐसे दो तिर्भूज का हम लोग कह सकते हैं कि यह दोनों तिर्भूज सिमिलार हैं इंगलिस में और इसको तिर्भूज सकते ह पर दो तरफ्म से यहां पर पर आपनों तुरुज को पहले हम्你看 सकते हैं कि यह तिर पू Laureus क्यों कि बराबर मतσωória को जाएगा। तो कॉन बवराबर क्या हो जाएगा। सो दो की निकालना था हमारा क्या हो गया है फूरूवśl हो है है यह उम्मीद कर रहा है आप समझे बहुत ही बैदरी इपरकहर था और इक क्षा जाता है ठीक है चलिए हमारा next question देखते है, question number 3, जो कि आपका उदारन भी 3 है, है ना, चलिए, तिरभूज A, C, B लिजिए, जिसका कौन C समकौन है, जिसमें A, B equal to 29 Eka है, और B, C equal to 21 Eka है, और A, B, C theta है, तो निम्नलिखित के मान ग्याद करना, आपको question 1 में कहा, cos square theta पहला sin square theta है, और cos square theta माइनस sin square theta है, तो चलिए, पहले हम लोग एक तिरभूज बनाते हैं, कि आपको देखे, आकरिती भी दिया हुआ था, बट मैं यहां आकरिती नहीं हो, चलिए, मैं आपका आकरिती बना देता हूँ, आकरिती एक तिरभूज है A, C, B A, C, B, इसमें दिया हुआ condition दिया हुआ है, कि जो A, C, B होगा, इसमें जो A, B, C, theta है, इसके अंतलो B theta है, तो आप माल लो यह theta है, जो middle बाला होता ना, उसको theta होता है, B यहां theta है, तो इसको A माल लो, क्योंकि A, B, C होगा, ऐसे, तो C क्या हमारा sum कोने, C, sum कोने, और question में क पहा भी था कि C, sum कोने, तो हमारा तिर्फूज बन गया है, ठीके, इसमें, देखो, A, B कितना हुआ, 29 निकाई है, A, B, sorry, A, B, A, B, A, B, B, A, B, 29 निकाई है, 29 निकाई है, 29 निकाई दिया हुआ, ठीके, इस तिर्फूज में, आगे दिया, B, C, B, C, 21 दिया, कितना, 21 आपको चाहिये, करन चाहिए, लंब चाहिए, और आधार चाहिए, तो इसमें, देखो, थीटा यह है, थीटा दिया हो कोजिशन में, यह है, तो इसका संहुए होगा, लंब, और यह क्या होगा तो आपको क्या लंग नहीं दिया हो तब सबसे पहला आपको निखान लोगा है न सबसे पहला एक लिखेंगे मिद्या है क्या दिया है उसको पहला मुझें करते हैं ठीचे कि A B है ना तिर्भूज A B C में तिर्भूज A B C में क्या C एंगल C क्या है समकोन है यानि 90 डिग्री ऐसा आप लिख सकते हो और आगे दिया कि A B A B पराबर आपका भेलू दिया हुआ 29 इकाई यहां पर इकाई दिया हुआ मतलब कोई भी उनिट है सेंटिमेटर भी हो सकता है आपका मिटर भी हो सकता कुछ भी और B C का भेलू आपका दिया है एक की सी काई तो इहां पर आप कहा सकतो जो A B दिया हुआ वो कर्ण दिया है और जो B C दिया है यह आधार दिया हुआ तो आधार और कर्ण दिया है तो हमक लो निकाल सकते हैं पाईथा गोरोष ठीक है पाईथा गोरोष प्रमेज से अम लोग क्या निकाल सकते हैं अगला भुजा अगला भुजा कुन सा लंब और लंब बराबर क्या यहां कि Dem View to allows Char लोग यानिलम ब्राबर कर न स्वेर और करन केतना हमा टम ट्यंतिनाइन है ना ट्वेंतिननाइन का स्प्यर माइनास बीसी स्क्वार पीसी क्या होगा पिसी स्कॉर अधार का इस्क्वर तो अप लिए अधार स्वरी बी ऩिनना बीसी जगा पहले फुट JERU तो 20 तो 20 अच्छो वह बात ना आगे करते हैं 12 स्क्वार तिक है और माइनस 20 तो 21 स्क्वार ठीक है यह आपर हो यह कर रहा हूं यहां पर दो एस्क्वार माइनस 20 स्क्वार बराबर क्या होता है a plus b into a minus b हम लोग लिख सकते हैं a c बराबर a plus b a कितना 29 29 plus 21 a plus b और a minus b 29 minus 21 करेंगे तो क्या होगा आठ हो जाएगा चलो आगे करते हैं 29 plus 21 करेंगे तो आपको 50 होगा गुना 8 है ना आप तो किसको अम लोग तोड़ते हैं 50 को 5 गुना 5 25 गुना 2 लिख सकते हैं और 8 को लोग क्या लिख सकते हैं 2 continuing 2 गुना 2 लिख सकते हैं ठीक है ऐसा क्यों कियो कि हमको इस और टो अंदर में यह संगे को निकालने से विधा हो तो यह 100 बन रा हा पांच को प्यार एक जोड़ा बन अनु talent tحت निकल दो दो पॉन 10 दो दूण 20 हमारे पास और आपके पास already A B है और BC B है ठीक है, तो चलिए हम लोग आगला में करते हैं, अगल तो हमको निकालना क्या पहला, ये निकालना, तो पहले हम लिख ले रहे question 1 निकालना, question 1 में कह GIRARा कि owe square theta है how square theta plus sine square theta, ठीक है, sine square theta और हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं हम लोग जानते हैं कोस्षफटेड़ यानि कोस्षट facility पर आपको और लोग सकते हैं एक जिस बट्रार क्या है आपको नीकला कर्ण दिया हो आप 29 है ना 29 तो यह इस्क्वेर है तो इस्क्वर इस्क्वर लिख दी और साइन थीटा पराबर क्या होता आपका लंब इस्क्वर लंब बटा कर तो लंब क्या है आपका 20 है ना लंब क्या 20 तो 20 बटा आप क्या लिखोगे यहां आपका 29 लिखोगे और होल इस्क्व करोगे तो आपको क्या होता है 400 और 29 का इसको एक होता इसके वोना करो तो आप के पास हो जाएगा 441 प्लास इसके सब फिर भाग देंगे एक और एक गुना करेंगे इसको तो 400 हो जाएगा आपके पास जो तो एड करेंग उपर में 441 प्लस 400 तो आपका 841 होगा पर 841 डिवाइड़ क्या हो जाएगा आपका 841 आप दो 841 841 कैंसल कर सकतो हो आपका निकला एक तो आपका पहला का एंसर निकल गया एक ठीक है चलिए हम लोग दो को करते हैं इस साइड में ठीक है दो आपका कहरा कोस स् क्या होता है यह 21 इस बटा fermentation टो 21 इस बटा 29 लिखो नो नहीं 29 है यह स्वर माइनास इस बटा क्या है 29 इसका 20 कर तो ठीक है आप 25 केई स्क्यार कितना आप में निकाया 441 और 29- paper दिवाइड क्या होगा 841 अब क्या करो 841 क्या करो LCM ले लो आप 840 अगर LCM ले ले लेते हो तो 1 यह मतलब 441-400 हो जाता है तो 441 से 400- सब्सक्राइब करें तो बचेगा क्या सब्सक्राइब करें आप नहीं है लाइक करें और सयार करते रहें आपने दोस्तों को पीज़ें चलिए हमारा सब्सक्राइब करें तो आपको जो पहले मैंने क्या बता है दिया है क्या लिखना है तो आप लिखो दिया है ठीक है दिया है दिया क्या है संकोन तिर्भूज ABC में क्या लिखोगे ABC एक संकोन तिर्भूज है यह लिख दिया और B क्या संकोन है यानि B बराबर आपका 90 डिगरी है लिखते ना और 10 है और आपके दिया हुए 10a यानि 10a यह 10 theta बोल सकते हुए 1 दिया हुए और हम लोग जानते हैं कि 10a बराबर 10 theta बराबर क्या होता है लंबाय आधार और हम लोग क्या सीध करना यह पूरूब करना सच्टापीद करना तो यहां नहीं लिखेंगे चीक है चलो तो यहां पर जो दिया हुआ है इसको हम लोग आगे बढ़ाते हैं क्या लिखेंगे इसको 10 theta बराबर हम लोग फोर्मूला जानते हैं या फिर आप 10a कहो क्या बोल सकते हुए उसको लंबाय आधार तो यह theta है theta के समुझ भूजा क्या लंब यह है तो bc होगा लंब और आधार क्या होगा तो आप क्या लिखो आधार a b ठीके यहां तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए इकिवेल्ट वान दिया हुआ तो आप यहां से लिख सकते हो कि bc बटा a b एकिवेल्ट क्या है वान है यहां से आप क्या करो कि bc पराबर आप एब़ी कर लो यह भूज देखो आगे हम को लं क्या लंब और अधार दियो कर्म भी चाहिए कर्म क्या होगा एसी और एसी करने के लिए क्या करेंगा लंब स्कूर प्लस आधार इस्कूर तो लंब क्या है अपका बीसी है ना तो बीसी स्क्राइबique 2k і पीस क्लाए आज सान meeting से किए प्लास बीसी शिए कぁ डिए और अगर बर्मूल करते हो तो बीच निकल का जाएगा दोठोए तो तो यह root 2, bc root 2 आपको निकला ac, यह आपको ac निकल करा है ठीके? आगे करना है क्या है? कि आपको इसमें value put कर देना है sin a और cos है, ठीके? sin a और cos है, जागा नहीं है चलिए मैं यहां करता हूँ, ठीके? आप थोड़ा ध्यान से दिखिएगा तो हम लोग क्या लिखा लेंगे? lhs, पहले लिखा लेंगे lhs और lhs में दिया क्या है हमारा? lhs में दिया हुआ 2 sin a 2 sin a sin a और आपका दिया हुआ cos a, ठीके? तो चलिए, पूट कर देते हैं और sin theta पर हम लोग क्या जानते हैं? कि लंबाई, लंबाई कर्ण तो यहाँ पर लंब क्या है bc? है ना? bc कर्ण क्या है? ac, ठीके? गुना यह cos a, cos तीरा आधार बाई कर्ण आधार क्या है? ab, क्या लिखे लेंगे हम लोग? ab, बटा कर्ण मतलब ac अब जो भेलू है, पूट कर दो यहाँ पे बटा, root 2, गुना ab है, ठीके? तो ab की जगा आप क्या लिख सकते हो? bc लिख सकते हो, या? और ac की जगा आपको क्या लिख सकना है? bc, यह root 2 यहाँ बताओ, bc, bc कैंसल आउट यहाँ पर भी bc, bc कैंसल आउट कर्ण गया आपके पास जो बचा है, दो गुना एक बटा, root 2 गुना, एक बटा, root 2 देखो, आगे हम लोग करेंगे दो बटा क्या हो, root 2, गुना, root 2 क्या हो जाद दो, तो 2 to cancel हो जाएंगे तो क्या बचा? ए, और यह क्या है? rhsb, a हाँ, 1 है rhsb, 1 है, और आपको lhsb, 1 निकला, तो हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं therefore, यानि इसलिए lhs equal to rhs rhs equal to क्या है? 1, यह हमारा prove ठीक है? यह proved होगी चलिए, आपका उदारान नमबर 5 है, यही last है 5 ही आपका है, ठीक? चलो, हम लोग करते हैं देखो, तिरभूज opq में जिसका कौन भी समकोन है और op 7 cm oq minus op equal to 1 cm तो देखिए, आकरिती 8.12 यह आकरिती 8.12 sin q और cos q कमान ग्याद किरी, q यह है तो q आपका, यहाँ, इसका मतलब theta यह है, तो theta का सम्मूद भूजा क्या होता, lump, lump दिया हुआ, op है ना, lump दिया हुआ, और यह 90 degree, 90 degree opposite side kern यानि oq क्या है, यह करन है ठीक है, यहाँ पर, ठीक यह lump है, और यह आधार है क्या है, यह आधार है, आपको भूजा मालू हो गया तो यहाँ पर आपको दिया हुआ, op यह एक ही भूजा दिया हुआ, और दो भूजा आपको निकालना होगा, और एक relation दिया हो, oq minus op equal to 1 cm, तो चली हम लोग करते हैं, पहरा हम लोग क्या लिखते हैं, दिया है, लिखते हम लोग दिया है, क्या दिया है question में, उसको लोग लिखते हैं, तो दिया है कि op equal to आपको 7 cm है, है ना, यहाँ पर दिया हुआ 7 cm, आगे कहा है कि oq, है ना, यहाँ पर क्या है, oq minus pq, equal to 1 दिया हुआ, आपको निकालना sin q और cos q के भेलू, ठीक है, तो sin का और cos के भेलू निकालने के लिए आपको तीनों भुजा चाहिए, लंब भी चाहिए, आधार भी चाहिए, कर्न चाहिए, ठीक है, तो यहाँ नहीं दिया हुआ, तो हम लोग क्या करेंगा, पहले देखो, कर्न लिखते हैं, कर्न square इसका मतलब यहाँ है, पाइथागोरस, प्रमेसे, क्या करना, यहाँ पर कर्न निकालना, यानि कर्न का मतलब यहाँ, क्या है, ओक्यू है, ओक्यू है, तो ओक्यू square बराबर, लंब square प्लास आधार square, और लंब क्या है आपके पास, लंब है, यह ओपी, तो आप next step में कि OQ के जगा लिख सकते हैं OQ के जगा यह 1 प्लस PQ लिख सकते हैं यहां से देखो हम लोग OQ स्क्वेर है ना OQ स्क्वेर तो OQ यहां से हम लोग देखो यहां पैसे निकाल सकते हैं कि OQ OQ माइनस PQ बराबर 1 दिया हुआ तो हम लोग यहां OQ इक्वेर टो 1 प्लस PQ लिख सकते हैं और यहसक्वेर है तो हम लोग पहले स्क्वेर करते हैं तो T runway shows अगर करेंगे तो हमारा 1 स्क्वेर प्लस PQ स्क्वेर हो जागए क्या हो जयगा P square понять Q स्क्वेर होगा तो आप क्या करो? OQ का जगा ना? ऐसा कर दो, इसको square नहीं करो, ठीके? इसको square नहीं करो, आप पहले OQ क्योवल टु 1 प्लस PQ रगतो, O की जगा क्या रखो? 1 प्लस PQ, ठीके? इसका आप holy square करो, equal to O P square, यह ना? यह O P square, ठीके? sorry हाँ चलो ओप category प्लास ये प्रपाइब आगे दिखो यहां सेरुब लोग अप्लशू आगे अप्लास बैव लुक्षूर ने तोड़ें अगर आप्लास B होली ही स्कूर ने तोड़ते हो तो आपको बज्ष तक बाच था है प्लास बैव स्कूर हो गया, आगे हम लोग इसको करेंगे OP square plus PQ square ठीक है, देखो यह PQ square और इस थर PQ square cancel out हो गया, तो आपको पास बचा क्या है आपके पास बचा वो इस साइड में लेफ साइड में 1 प्लास 2PQ 1 प्लास 2PQ बराबर O.P ठीक है O.P स्क्वेर आप देखो हम लोग O.P के भेलू दिया 7 सेंटिमेटर तो आपको लिख सकते 1 प्लास 2PQ एक्वेल टो O.P साथ बचा दो स्क्वेर कर दो आगे देखो 1 प्लास 2PQ बराबर 49 यहां से 2PQ एक्वेल टो 49 माइनस इधर एक को राइट साइड में ले जाओ तो क्या होजागा 48 दो 24 कितना होगा 48 ध n पी क्यू का भेलू आपको क्या निकल गया 24 प kayak風 UK वेलू को 24 निकला तो यह आपको आधार निकला 24 निकल कर आगया यह सत्थ है ठीके Osogy न कल जाएगा हम को निकलेगा क्योंकि PQ और OQ के वेलु दिया हो 1 है ना तो OQ का वेलु क्या होगा 1 प्लस OP वेलु क्या हो जाएगा OQ OQ का वेलु 1 प्लस ये PQ को उधर ले जाओ तो ये PQ एड कर दोगा इसके साथ तो आपको 25 हो जाएगा ठीक है अब आपको पास निकल गया कि करन भी निकला कितना ? 25 और ये 25 अर ये साथ ठीक है तो आपको साइन Q निकलना तो यहाँँ पर देखो साइन Q अगर निकलते हो साइन Q यानिमट थिटा अमार त्वु है तो थिटा के संहुख अला होगा साइन थिटा पराबर क्या होता है लम बाइकर लम कितना साथ और कर्ण कितना आपका 25 तो यह हो गया और आपको निकालना है कोस क्यूँ कोस क्यूँ और कोस थिटा पराबर क्या होता आधार बाइकर क्या होता आधार बाइकर तो आधार कितना यहाँ पे 24 और करन कितना 25 आपको तहीं निकालना था तो आपको एंसर निकल के आगे तो दोस्तों आज इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर कर दीजिए और जैनल में ने हैं तो चैनल को सबस्राइब करिए तब तक के लिए जय हिंद आगला वीडियो हमारा होगा ए याज़ी के?